Hello and welcome back to Gaadiwaadi dot com. दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट गौरव यादव और मैं आपका स्वागत करता हूं गाड़ीवाड़ी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं जितनी भी कार्स लॉन्च की जानी है 2021 के अंदर भारत के अंदर, लगभग 30 कार्स को लॉन्च किया जाना है सब 45 लाख रुपीस प्राइस सेगमेंट के अंदर, और उन सब गाड़ियों की डिटेल्स हम देने वाले हैं। और जो गाड़ी आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये वोल्वो की एस सिक्सटी लग्जरी सेडान है जिसको लॉन्च किया जाना है मिड फेब और अर्ली मार्च के आसपास। कीमत का एक अनुमान है कि 40 से लेकर 45 लाख रुपीस तक इस गाड़ी की कीमत रखी जा सकती है और ये भारतीय बाजार के अंदर राइवल करने वाली है काफ़ी सारी लग्जरी सेडान्स को। जो BMW की थ्री सीरीज आती है, जैगुआर की XE, उसके अलावा मर्सिडीज बेंज की सी क्लास को राइवल करने वाली है एस सिक्सटी। इस गाड़ी का एक डिटेल्ड रिव्यू आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर बहुत जल्द देख पाएंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली गाड़ी की। तो दोस्तों, जनवरी के अंदर मारुति सुजुकी लॉन्च कर सकता है न्यू जेन ऑल्टो को। ऑल्टो 800 एंड K10 दो सीरीज में आती थी पहले, बट K10 को डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, बट अब कंपनी K10 को एक न्यू जनरेशन अवतार में लेकर आ रही है। पहले 2012 के अंदर लॉन्च किया गया था और लगभग आठ साल के लंबे इंतजार के बाद एक न्यू जनरेशन चेंज मिलने वाला है मारुति सुजुकी की ऑल्टो को। K10 और 800 दोनों इंजन ऑप्शंस के साथ में लॉन्च किया जा सकता है उस गाड़ी को, और अनुमान है कि मिड जनवरी के आसपास उस गाड़ी का प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा और फेब के आसपास उस गाड़ी को भारत में लॉन्च किया जा सकता है। और वहीं बात करें अगली गाड़ी की इस लिस्ट के अंदर, तो वो रहने वाली है टाटा मोटर्स की ग्रेवितास। एक सेवन सीटर एसयूवी होगी जो टाटा हैरियर के प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाई जाएगी। लॉन्च डिले हुआ है, पहले इसको लॉन्च किया जाना था इस साल के अंत तक और अब इसको 2021 की शुरुआत में लॉन्च किया जाना है। प्राइस रेंज का एक अनुमान है कि 15 से लेकर 22 लाख रुपए तक इस गाड़ी की कीमत रखी जा सकती है और ये भारतीय बाजार के अंदर राइवल करने वाली है महिंद्रा की एक्सयूवी 500 को। उसके अलावा एमजी मोटर्स की हेक्टर प्लस जो आई है सेवन सीटर एक एसयूवी है, उस गाड़ी को भी राइवल करेगी। और कहीं ना कहीं जो इनोवा क्रिस्टा है, भले ही वो एमपीवी सेगमेंट से बिलोंग करती हो, बट ये seven seater Tata Harrier two litre engine के साथ में आने वाली है, 170 पीएस के आसपास की पावर बनाएगी। उसके अलावा टाटा मोटर्स HBX को लेकर आएगा प्रोडक्शन वर्जन के अंदर। 2020 ऑटो एक्सपो में उस गाड़ी को शोकेस किया गया था। HBX का प्रोडक्शन नेम टाटा हॉर्नबिल रखा जा सकता है और ये भारतीय बाजार के अंदर एक न्यू सेगमेंट की शुरुआत कर सकती है। हालांकि KUV 100 एक माइक्रो एसयूवी सेगमेंट से बिलोंग करती है, बट टाटा HBX के आने के बाद इस सेगमेंट के मायने बदलने वाले हैं। और वहीं टोयोटा भी फॉर्च्यूनर फेसलिफ्ट को भारत में लेकर आ रहा है जनवरी के अंदर ही। फॉर्च्यूनर में अब आपको एक पावरफुल इंजन मिलने वाला है, सेम 2.8 लीटर का इंजन होगा, बट उसमें आपको 500 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलने वाली है। फ्रंट में चेंजेस किए गए हैं। हालांकि अभी उसके जो लीजेंडर वेरिएंट है उसको शायद भारत में ना लॉन्च किया जाए, बट उसका जो फेसलिफ्ट वर्जन थाईलैंड और बाकी सारी मार्केट्स में लॉन्च किया गया था उसको भारत में लॉन्च किया जाना है। प्रोडक्शन उसका स्टार्ट हो जाएगा अर्ली जनवरी में और मिड जैन या जनवरी एंड तक उसको भारत में लॉन्च किया जाएगा। कीमत में डेढ़ से दो लाख रुपए का इजाफा किया जा सकता है। और टोयोटा फॉर्च्यूनर फेसलिफ्ट के लॉन्च के आसपास ये लॉन्च की जानी है स्कोडा की न्यू ऑक्टाविया भारतीय बाजार के अंदर, जो राइवल करेगी होंडा सिविक को और ह्यूंडई की एलेंट्रा को। दोस्तों ओक्टाविया अपने सेगमेंट की लीडर रही है, बट उसको अब एक न्यू जनरेशन चेंज के साथ में भारत में लॉन्च किया जाना है और सिर्फ पेट्रोल मोटर के साथ में लॉन्च किया जाएगा, डीजल को डिसकंटिन्यू कर दिया गया। फोक्सवैगन ग्रुप की किसी भी गाड़ी के अंदर, चाहे वो स्कोडा की हो, चाहे फोक्सवैगन की हो, चाहे ऑडी की हो, आपको डीजल वर्जन नहीं मिलेगा बी एस सिक्स इरा के अंदर। और बात करें अगली गाड़ी की तो रेनो भी भारत में लेकर आ रहा है एक सब फोर मीटर एसयूवी। निसान ने हाल ही में लॉन्च की है मैग्नाइट, और मैग्नाइट के प्लेटफॉर्म के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें सेम होने वाली हैं दोनों गाड़ियों की। रेनो काइगर को लॉन्च किया जाना है फरवरी के आसपास, जिसकी कीमत, शुरुआती कीमत 4.99 लाख रुपीस रखी जा सकती है। वन लीटर का टर्बो और नेचुरल एस्पायर्ड इंजन होगा उस गाड़ी के अंदर, और काफ़ी सारी सिमिलरिटीज़ रहने वाली है मैग्नाइट से। सेगमेंट का काफ़ी अच्छा leg room, shoulder room offer करती है मैग्नाइट, और वो सारे फीचर्स भी आपको देखने को मिलेंगे काइगर के अंदर, बट रेनो की बेजिंग के साथ में आएगी वो गाड़ी। और महिंद्रा भी लेकर आ रहा है 2021 के अंदर दो से तीन न्यू एसयूवीज। थार को हाल ही में लॉन्च किया गया, बट न्यू एक्सयूवी 500 को लॉन्च किया जाना है साल के शुरुआत में ही। दोस्तों ये गाड़ी राइवल करने वाली है सेम टाटा की आने वाली ग्रेवितास, टाटा की Harrier, M G Hector, M G Hector plus जैसी गाड़ियों को, जीप की कंपास को, और ये सेकंड जनरेशन वर्जन होगा एक्सयूवी 500 का। कीमत में भी काफ़ी इजाफा आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों उसके साथ साथ महिंद्रा स्कॉर्पियो का भी एक नया जनरेशन वर्जन लेकर आने वाला है भारतीय बाजार के अंदर। स्कॉर्पियो स्टिंग के नाम से शायद इस गाड़ी को लॉन्च किया जाना है। इसमें भी काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, फ्रंट में, इंटीरियर में, पावर ट्रेन के अंदर भी आपको चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं इन दोनों गाड़ियों के अंदर। और बात करें और क्या आने वाला है तो Citroen C five Aircross, Citroen की पहली गाड़ी रहने वाली भारतीय बाजार के अंदर सी फाइव एयर क्रॉस, और उसको लॉन्च किया जाना है साल के मिड तक भारत के अंदर, मार्च अप्रैल में भी लॉन्च की जा सकती है। इसके अंदर आपको टू लीटर का डीजल इंजन मिलेगा जो लगभग वन एटी पी एस के आसपास की पावर डिलीवर करने वाला है। और ये गाड़ी राइवल करेगी भारतीय बाजार के अंदर होंडा की सीआरवी को, जीप की कंपस को। कीमत का एक अनुमान है कि 25 से लेकर 30 लाख रुपीस के आसपास इस गाड़ी की कीमत भारतीय बाजार के अंदर रखी जा सकती है। और फोक्सवैगन ग्रुप भी न्यू जनरेशन वेंटो को लेकर आने वाला है। स्कोडा रैपिड का जो नया जनरेशन वर्जन और वेंटो का दोनों आने वाले हैं साल 2021 के अंदर भारत के अंदर, बट पहले लॉन्च किया जाएगा न्यू जनरेशन वेंटो को। वेंटो के अंदर पूरा प्लेटफॉर्म से लेकर इंटीरियर एक्सटीरियर में काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, बट सिर्फ पेट्रोल इंजन के साथ में लॉन्च किया जाएगा इन दोनों गाड़ियों को। रैपिड का भी लॉन्च हमें तुरंत वेंटो के लॉन्च के बाद होने की उम्मीद है, बट शायद न्यू नाम के साथ में लॉन्च किया जा सकता है। और वहीं स्कोडा फोक्सवैगन दो सेडान्स के साथ साथ दो एसयूवीज को भी लॉन्च करने वाला है। विजन I N Skoda की जो एसयूवी रहने वाली है वो राइवल करेगी भारतीय बाजार के अंदर क्रेटा, सेल्टोस, रेनो की डस्टर, निसान की किक्स को, और उसका लॉन्च होने की हमें उम्मीद है सितंबर अक्टूबर के आसपास। उसके साथ साथ उसी का एक अलग वर्जन फोक्सवैगन लेकर आएगा भारतीय बाजार के अंदर, ताइगुन के नाम से उसको लॉन्च किया जाना है और दोनों ही गाड़ियों का लॉन्च हमें फेस्टिव सीजन के आसपास होने की उम्मीद है। उसके साथ साथ इसी का एक राइवल और शायद एमजी मोटर्स लॉन्च कर सकती है जेड एस ई जो आती है भारतीय बाजार के अंदर, उसका पेट्रोल वर्जन जो न्यू जनरेशन वर्जन के रूप में आता है उसको भारतीय बाजार के अंदर लॉन्च किया जा सकता है 2021 के मिड तक।
बात करें अगली गाड़ी की दोस्तों तो वी क्रॉस का जो नेक्स्ट जेन वर्जन है वो भी भारत में लॉन्च किया जाना है। बी एस सिक्स इरा के अंदर वी क्रॉस और एम यू एक्स दोनों गाड़ियों को डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, पर दोनों ही गाड़ियों का नया जनरेशन वर्जन आ चुका है इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर और दोनों ही गाड़ियों को भारत में लॉन्च किया जाना है। पहले वी क्रॉस को लॉन्च किया जाएगा और उसके कुछ महीनों के बाद न्यू एम यू एक्स को लॉन्च किया जाएगा। वी क्रॉस का अभी भारतीय बाजार के अंदर कोई राइवल नहीं है और एम यू एक्स जो है न्यू जनरेशन एम यू एक्स वो काफ़ी कड़ी टक्कर देने वाली है टोयोटा की फॉर्च्यूनर, फोर्ड की एंडेवर, महिंद्रा की अल्ट्यूरस को और जो एम जी की ग्लोस्टर आई है उसको। एम यू एक्स के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं, प्लेटफॉर्म, डिजाइन, इंजन स्पेक्स में काफ़ी बदलाव आपको देखने को मिलने वाला है। कीमत का अनुमान है कि एम यू एक्स की कीमत भारतीय बाजार के अंदर 28 लाख रुपीस के आसपास रखी जा सकती है, बट लॉन्च होने की उम्मीद है उसके साल के अंत तक। वहीं और बात करें तो Hyundai लेकर आ रहा है अगले साल दो से तीन नई गाड़ियां। एक रहने वाली है माइक्रो एसयूवी जो राइवल करने वाली है टाटा की एच बी एक्स को, मारुति सुजुकी की इग्निस को, महिंद्रा की के you we one hundred को। उसकी कीमत का एक अनुमान है कि 5 लाख रुपीस के आसपास उस गाड़ी की कीमत रखी जा सकती है और साल के अंत तक उसको लॉन्च किया जाएगा। बट एक और जो गाड़ी आने वाली है वो आने वाली है क्रेटा का ही सेवन सीटर वर्जन, जो काफ़ी कड़ी टक्कर देने वाली है 15 से 20 लाख के प्राइस सेगमेंट की सभी एसयूवीज को, जिसमें खासकर जो नाम आने वाला है वो आने वाला है एम जी हेक्टर प्लस का और जो महिंद्रा की एक्स you we five hundred जो न्यू जनरेशन आएगी उसका। दोनों ही गाड़ियां सेवन सीटर वर्जन में काफ़ी अच्छे सेल्स नंबर लाकर देती हैं अपने अपने मैन्युफैक्चरर्स को। और बात करें दोस्तों अगली गाड़ी की तो मारुति सुजुकी वैगनार इलेक्ट्रिक को लॉन्च करने वाला है अगले साल भारत के अंदर। 2021 के फेस्टिव सीजन तक इस गाड़ी को लॉन्च किया जाना है। 8 से 9 लाख रुपए इस गाड़ी की शुरुआती कीमत रह सकती है और लगभग 150 किलोमीटर रेंज के साथ में इस गाड़ी को लॉन्च किया जाएगा। इसको सेम न्यू जो वैगनार आई है बिग वैगनार, उस प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाया गया है और गाड़ी का प्रोडक्शन हमें होने की उम्मीद है इसके गुजरात वाली फैक्ट्री के अंदर। देखना होगा कि किस कीमत में कंपनी लेकर आ रही है इस गाड़ी को। और वैगनार ईवी, नेक्सॉन ईवी, उसके अलावा M G Z S EV और जो Hyundai की कोना है उसके बाद में फोर्थ एक मास सेलिंग प्रोडक्ट हो सकते हैं भारतीय बाजार के अंदर। बट कीमत के मामले में इन सब गाड़ियों से सबसे अफोर्डेबल रहने वाली है वैगनार ईवी। वहीं टाटा मोटर्स भी अल्ट्रोज ईवी को लॉन्च करने वाला है, सेम उसी पावर ट्रेन के साथ में जिसके साथ में नेक्सॉन ईवी को लॉन्च किया गया था। और अल्ट्रोज ईवी के आने के बाद में टाटा की पोर्टफोलियो में तीन इलेक्ट्रिक गाड़ियां हो जाएंगी। नेक्सॉन ईवी है, टिगोर ईवी है और अल्ट्रोज ईवी। तीनों में लगभग आपको सेम रेंज मिलने वाली है, 300 किलोमीटर के आसपास की आपको रेंज मिलेगी अल्ट्रोज से भी, और उसकी कीमत 11 लाख रुपए के आसपास से स्टार्ट हो सकती है। और इलेक्ट्रिक मार्केट में एक और गाड़ी एंटर कर सकती है, वो करने वाली है महिंद्रा ग्रुप से के you we one hundred electric, जिसको साल की शुरुआत में लॉन्च किया जाएगा। और X U V three double O को भी भारतीय बाजार के अंदर लॉन्च किया जाना है साल 2021 के अंदर। X U V three double O की कीमत लगभग 13 लाख रुपए के आसपास से स्टार्ट हो सकती है और काफ़ी अच्छी रेंज के साथ में लॉन्च किया जाना है। ऑटो एक्सपो 2020 के अंदर इस गाड़ी को शोकेस किया गया था कॉन्सेप्ट फॉर्म के अंदर। के you we one hundred electric का प्रोडक्शन वर्जन काफ़ी बार दिखाया जा चुका है, बट लॉन्च किया जाना है इसको साल 2021 के शुरुआत में। और बात करें और क्या आने वाला है 2021 के अंदर, तो दोस्तों कंपस का एक फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किया जाना है।
चाइनीज़ मार्केट के अंदर इसको हाल ही में लॉन्च किया गया है और काफ़ी सारे एक्सटीरियर चेंजेज और इंटीरियर चेंजेस के साथ में लॉन्च किया जाना है। कंपस का एक सेवन सीटर वर्जन भी आएगा, बट वो शायद 2022 तक आएगा। और इस साल भारतीय बाज़ार के अंदर जीप सिर्फ़ कंपस फेसलिफ्ट को लॉन्च करने वाली है। और ऑल्टो 800 के अलावा मारुति सुजुकी न्यू जेन सिलेरियो की भी भारतीय बाज़ार के अंदर लॉन्च करने वाली है। और इसका इलेक्ट्रिक वर्जन भी लॉन्च किया जा सकता है भारतीय बाज़ार के अंदर, बट उसको लॉन्च किया जाएगा 2022 तक। बट 2021 के एंड तक सिलेरियो का जो नया जनरेशन वर्जन है उसको लॉन्च किया जा सकता है। और वहीं टोयोटा अर्टिगा रीबेज वर्जन को भारतीय बाज़ार के अंदर लॉन्च कर सकता है अपने लोगों के साथ में। हाल ही में टोयोटा ने ग्लेंजा को लॉन्च किया है और अर्बन क्रूजर को लॉन्च किया है। दोनों ही गाड़ियाँ बलेनो और जो विटारा ब्रेजा है उसका रिबेज वर्जन है, बट अर्टिगा का जो रिबेज वर्जन है उसको साल के मिड तक भारतीय बाज़ार के अंदर लॉन्च किया जा सकता है। टोयोटा अपने लोगों के साथ में, अपने एक न्यू नाम के साथ में लेकर आएगी उस गाड़ी को। और उसके अलावा मारुति सुजुकी स्विफ्ट का एक माइनर फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च कर सकती है 2021 के एंड तक। लॉन्च किया जाना था इसको 2020 के अंदर, बट लॉन्च नहीं किया गया है। और इस गाड़ी के अंदर आपको ड्यूल जेट जो वर्जन आता है इंजन का, जो मोर पावरफुल है और उसके अलावा मोर फ्यूल एफिशिएंट भी है, उसको लॉन्च किया जा सकता है स्विफ्ट के अंदर। और वहीं फोर्स मोटर्स भी गुरखा का जो न्यू जेन वर्जन है जिसको शोकेस किया गया था 2020 ऑटो एक्सपो में, उसको लॉन्च कर सकता है अगले साल के अंत तक, 2021 के एंड तक। और ये राइवल करने वाली भारतीय बाजार के अंदर न्यू थार को। दोस्तों उसके अलावा फोक्सवैगन न्यू पसाट को लॉन्च करने वाला है, काफ़ी लंबे समय से टेस्टिंग चालू है उस गाड़ी की और उसको लॉन्च किया जा सकता है मिड 2021 तक। तो लगभग ये कार से जिनको लॉन्च किया जाना है इस साल के अंत तक 45 लाख रुपीज़ के आसपास कीमत रहने वाली है एस सिक्सटी की। उसके अलावा 5 लाख रुपीज़ के आसपास कीमत रहने वाली है Hyundai की आने वाली micro S U V A X micro की। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़।